पहुत वर्ष पहले एक राजा की दो रानिया थी, बड़ी रानी शोभा बहुत अच्छे स्वभाव की दयावान स्त्री थी, छोटी रानी रूपा बड़ी कठोर और दुष्ट थी, बड़ी रानी शोभा के एक पुत्री थी, नाम था देवी, रानी रूपा के भी एक बेट वांधी से नफ्रत करती थी. एक देण उसने राजा से कह दिया कि रानी शोभा और देवी को राजमहल से बाहर निकाल दिया जाए. राजा रानी रूपा की नाराजी से दरता था. उसे लगा कि उसे वही करना पड़ेगा जो रूपा चाहती है. उसने बढ़ी राणी और उस तरह जानती थी कि यदि देवी गायों को चराने के लिए गई तो रानी रूपा उन्हें किसी और परेशानी में डाल देगी। इसलिए उसने अपनी लड़की से कहा कि वह रोज सुबल गायों को जंगल में चरने के लिए ले जाया करे और शाम के समय उन्हें वापस ले आया करे। देवी को अपनी मां का कहना तो मानना ही था। इसलिए वह रोज सुबर गायों को जंगल में ले जाती। एक शाम जब वह जंगल से घर लोट रही थी तो उसे अपने पीछे एक धीमी सी आवाज सुनाई दी। देवी, देवी, क्या तुम मुझसे विवाह करोगी। द देवी डर गई, चितनी जल्दी हो सका उसने गायों को घर की और हांका। दूसरे दिन भी जब वह घर लोट रही थी तो उसने वही आवाज को न सुनी। वही प्रश्न उससे फिर पूछा गया। रात को देवी ने अपनी मां को उस आवाज के बारे में कहा। मां सारी रा पताईए मां, देवी ने उत्तर दिया, तुम उस आवाज को उत्तर देना। रानी शोभा ने कहा, कल सुबह तुम मेरे घर आ जाओ, फिर मैं तुमसे विवाह कर लूँगी। लेकिन मां, देवी बोली, हम उसे जानते तक नहीं। मेरी प्यारी देवी, मां ने दू, खी हो रही थी उसे वही आवाज फिर सुनाई दी। आवाज कोमल और डू, खा भरी थी। देवी, देवी क्या तुम मुझ से विवाह करोगी। क्या तुम मुझ से विवाह करोगी। आवाज बोली। देवी रुख गई, उसने पीछे मुर कर देखा लेकिन उसे कोई नहीं खाई दिया, वह हिच किचाई, वह वहाँ से भाग जाना चाहती थी लेकिन फिर उसे मा के शब्द याद आ गए, वह जल्दी से बोली, हाँ, यदि तुम कल सुबह मेरे घर आ जाओ तो मैं तुम से विवाह कर लूँगी, तब वह बड़ी तेजी से गायों को हाकती हुई घर चली गई, अगले दिन सुबह रानी शोभा जरा जल्दी उठ गई, उसने जाकर बाहर का दर्वाजा खोला, देखने के लिए कि कोई प्रतीक्षा तो नहीं कर रहा, वहाँ कोई भी न था, अचानक उसे एक धक्का सा लगा और वस्तब्द रह गई, एक बड़ा अजगर उसका स्वर बहुत विनम्र था, मुझे निमिंत्रत किया गया था, इसलिए मैं आया हूँ, आपकी लड़की ने मुझसे वाइदा किया था कि यदि मैं सुबह घर आ सकूं तो वह मुझसे विवाह कर लेगी, मैं इसलिए आया हूँ, रानी शोभा की समझ में नहीं आ रहा था कि वह करे तो क्या करे, उसे तो यही आशा थी कि किसी दिन कोई सुन्दर नौजवान उसकी लड़की से विवाह करने आएगा, उसने ये कभी नहीं सोचा था कि वह हजगर होगा, एक नौकर भाग कर रानी रूपा के पास गया और उसे उसने सारी घटना बतला दी, रा रानी होने के कारण ये देखना मेरा कर्तव्य है कि वह अपना वायदा पूरा करें, उसी दिन विवाह हो गया, रानी शोभा और देवी के लिए यह कोई प्रसन्नता का समय नहीं था लेकिन इतने दुर्भाग्य सहने के बाद में किसी भी प्रकार की विपत्ती का सामना करन दूसरे दिन बड़े सवेरे उसने देवी के कमरे का दर्वाजा खट खटाया, एक सुंदर नवयुवक ने दर्वाजा खोला, देवी उसके पीछे खड़ी थी, मैं आपको कह नहीं सकता कि मेरी जान बचाने के लिए मैं आपका और देवी का कितना आभारी हूँ, वह नव कुमारी मुझसे विवाह कर लेगी तो मैं फिर से मनुश्य बन जाऊंगा, और अब देवी ने मुझसे विवाह कर लिया है, मेरा शाप उतर गया है, अब मैं फिर कभी अजगर नहीं बनूंगा, प्रानी शोभा बहुत प्रसन हुई, अपनी लड़की और दामाद को राज से मिलाने के लिए ले गई, ये बड़ी विचित्र घटना थी, चारो ओर से लोग इस विचित्र नवयोवक को देखने राजमहल में आने लगे, सभी उतसुक थे सिवाए रानी रूपा के, प्रानी रूपा बहुत गुस्से में थी, उसने जहलाते और खीचते हुए अपन आपको कमरे में बंद कर लिया, देवी का भागय उससे देखा नहीं जा रहा था, वह चाहती थी कि उसकी बेटी तारा भी ऐसी भागय शली बने, आखिरकार उसे एक युक्ती सूझी, उसने जपनी लड़की को बुलाया, देवी का विवाह तो अब हो गया है, वह बोली, यदि जंगल में कोई तुमसे विवाह का प्रस्ताफ करे तो ततकाल कह देना कि तुम विवाह के लिए राजी हो, यदि वह अगले दिन सुबह हमारे घरा जाए, उद्धरन चिन्ह, तारा मा की इस योजना से भाइबलीत हो गई, वह गायों को जंगल में नहीं ले जाना च आती थी, वह खूब रोई, लेकित रानी फिर भी नहीं पिघली, तारा को उसकी आग्या माननी पड़ी, तारा रोज सुबल गायों को जंगल में चराने के लिए ले जाती और फिर शाम के समय वापिस ले आती, लेकिन उसने एक बार भी जंगल में किसी तरह की आवाज नह का निश्चे किया, उसने अपने नौकरों को एक अजगर लाने की आग्या दी, बहुत खोज करने पर काफी दिनों पश्चात उन्हें एक बहुत बड़ा अजगर मिला, उसे पकड़ कर वे राजमहल में ले आये, आखिर का रानी का अभिप्राया पूरा हो गया और उसने तारा का विवाह हिस अजगर से कर दिया, अब रानी को संतोष हुआ, विवाह की रात तारा तथा अजगर को एक कमरे में बंद कर दिया गया, रानी अधीरता से सुबल की प्रतीक्षा कर रही थी, रानी रूपा ने सवेरे सवेरे ही लड़की की कमरे का दर्वाजा खट- लेकिन कोई उत्तर न मिला। उसने जरा और जोर से दर्वाजा खट खटाया लेकिन दर्वाजा तब भी न खुला। रानी से और प्रतीक्षा न की गई और उसने धक्का देकर दर्वाजा खोल दिया। मोटा अजगर जमीन पर पढ़ा हुआ था लेकिन तारा का कही पता नह देखो वह कितना मोटा हो गया है। नवयुबक से हो।